हलो एब्रिवान आज हम लोग करने वाले हैं question number five last lecture में हमने question four किया था आज हम लोग करेंगे question number five chapter eight journal ये जो question है ये किस topic पे है ये है bad debts ठीक है bad debts और bad debts recovered bad debt or bad debt recovered ठीक अब ये क्या होता है ये वैसे basic accounting term में समझाया जा चुका है आपनों को लेकिन फिर भी question करने के पहले इस बाल हम इसे समझ लेते हैं कि what actually is this ठीक है what is bad debt simple है business में हर transaction cash में नहीं होता है होते हैं आपने किसी को उधार दे रखा है आपका एक business है ठीक है उस business ने किसी को उधार दे रखा है उधार में माल पेच रखा है ठीक अब उसे आपको एक लाक रुपय देने हैं लेकिन उसकी स्थिति ऐसी हो गई उसकी financial conditions का business जो बिल्कुल डूबने के कगार पर आ गया और उसकी स्थिति ऐसी हो गई कि वो अब आपको पे नहीं कर सकता है उसको जब किसी की ऐसी condition हो जाती है जो आपको पे नहीं कर सकता है पैसा legally अब by court declare हो जाएगा insolvent क्या बोलते हैं उसको insolvent ठीक है ऐसे लोगों को जो अपने debts को अपने करसे को चुका नहीं सकते हैं ऐसे business उनको बोलते हैं insolvent यानि हिंदी में इस वर्ड को बोलते हैं दिवालिया भूला ठीक है तो अगर ऐसा घबी हुआ कि आपने किसी को उधार दे रखा है और वो person या वो उसका business insolvent declare हो गया by court तो आप उससे पैसे जबरदस्ती नहीं ले सकते जाकर जो भी आप processing में आपको मिलेगा वो ही मिल पाएगा ठीक है तो उतना पैसा आपका क्या होता है कि डूब जाता है वो पैसा आपका डूब गया आपने किसी को करजा दे है वो चुकाने की पाईवर वो पैसा आपका डूब गया ठीक है पर इस वाले processing legal होती है ठीक है तो अब वो जो पैसा आपका डूब गया वो पैसा क्या कहलाता है यहां तक बात समझ में आले लिए वो पैसा रिप्स में चला गया अगले दो साल बात अचानक से जो भी प्रूब पैसा प्रूब गया प्रूसीडिंग्स हो रही थी हूट की प्रूसीडिंग्स चल रही थी उसमें क्या निकल के आया है तो दस हजार में से आप कुछ पांच हजार रुपे उससे वापस ले सकते हो ठीक है वो आपको वो अभी के सिस्थिती में कि आपको दस हजार में से कुछ पांच हजार मतलब खतम कर दिया, मतलब यह आपने खर्चा मान लिया, क्योंकि अब आपको मिलेगा रही तो आपने उसको खर्चा मान के, आपको मान, आपकीज कनसी तो ठाहन के, और क्या शुंते रैख्ट यह राइट ऑफ कना, क्यूं कि रही है। अधी अर्यमी खर्चा मिले खते, और कि अचानक से दो पैसा राइट उसका राइट बाफस मेल गया। थीक है 5,000 रुपी वापस आ गया, वो जो 5000 रुपी वापस आया वो क्या होगा, वो होगा, bad debt, recovered, थीक है, वो क्या हो जएगा bad debt, recovered मतलब जब हमने bad debt माना था, वो recover हो गया, थीक है, इसके पेसे पे हमें question करना है, question number 5, latest edition वाली book में question number 5 है, chapter 8, थीक, ये वाला question हम दो करेंगे भी, I hope सबको bad debts or bad debts recovered समझ में आगया होगा, इसी के basis पर ये question, so we will look here, let's start with the question, read it, date है to 2021, April 1, okay, April 1, मुहन is declared insolvent, received first and final dividend from his official receiver 50,000 रुपी, against a date of 5000, ये particular transaction में या लिखने की कोशिश कर रहें हो, क्योंकि आपको समझाना है मुझे, मुहन is declared insolvent, क्या होगा मुहन, insolvent declared हो गया, अभी मैंने बताया ने, insolvency को क्या मतलब होता है, तो मुहन क्या होगा, insolvent declared हो, क्या मतलब, कि अब वो उपने करजे नहीं जुगा सकता, ठीक, then, receive first and final dividend, received, कुछ receive किया गया उससे, क्या, first and final dividend, first and final का मतलब, first and final का मतलब ये है, कि ये पहली बार, मतलब जो हमें उसको धारी दे रखे लिए, उससे हमें ये first and final पहला और आखरी, मतलब जितना मिलना था, इतना ही मिला है, इससे ज़ादा नहीं मिला है, ना मिलने की कोई उमीद है, ठीक है, तो first and final dividend, from his official receiver, ठीक है, उसका जो official receiver है, उससे मिला है, 50 पैसे in a rupee, 50 पैसे in a rupee, simple है, एक रुपे में 50 पैसे हमें उससे receive हुए है, एक रुपे में कितने 50 पैसे, against a debt of 5000, ये transaction आपका लिखा है बुप में, जो मैंने यहां पर फुड़ा सा शॉट में रिखा है, संशानी के दे सिर्फ, कि मुहन, insolvent declare हो गया, first and final dividend हमें उससे मिला, मताँ पहला और आखरी जो मिलना था, वो मिल गया, अब और नहीं मिल पाएगा, क्या मिला, 50 पैसे इना रुपी, against a debt of 5000, यानि एक रुपए में 50 पैसे मिले हैं, और हमने इसको कर्जा कितने रखा था, 5000, ठीक है, जब भी bad debts recovered होगे, तो आपको कुछ ऐसे ही sentences में लेंगे, 50 पैसे इना रुपी, 60 पैसे इना रुपी, 75 पैसे इना रुपी ठीक है, इस तरह के sentences आपको bad debts recovered में मिलेंगे, तो सबसे पहले हम यह सीखते हैं कि ऐसे sentences को कैसे हमें solve करना है, 50 पैसे तो simple है, एक रुपए में 50 पैसे का मतलब आधा मिल गया, एक रुपए में 50 पैसे मिले, यानि आपने जितना भी उसको कर्जा दिया था, उसका आधा आधा आपको मिल गया, ठीक है, यह होता है 50 पैसे 50, 25,000 हाँ, अब यह, यहाँ पर पॉंच लग गया, समझाय मैंने क्या किया, 5000 इंटो 0.50 कर ले, 50 पैसे इनर रुपी, या फिर आप ऐसे भी कर सकते हो, इसको थोड़ा भी confusion हो, सीधे percentages निकाल तो पैसे निकाल लो, ठीक है, जैसे percent निकाल तो पैसे भी निकाल सकते हो, बात देखी है, बात कुछ अलग नहीं है, या 0.50, ओके, तो आपका जो amount I guess को solve करने के बार, वो आएगा 2500, ओके, यानि सिंपल है न, 5000 कर्जा दिया था, 2500 रुपे वापस मिल रहे हैं, एक रुपे में 50 पैसे वापस मिल रहे हैं, क्या मतलब है, कि आधा पैसा वापस मिल गया है 5000 का, आधा कितना होता है, 2500, या यही 2500, अगर यही 50 पैसे की बजाए, 50 पैसे की बजाए, अगर यही 60 पैसे दिया होता, तब क्या होता, तब आप कैसे solve करते, तब आप 5000 into point से 0 करते, या फिर 5000 into 60 by 100, बात समझ में आ गई, किता बजिया हो, 75 पैसे, 75 by 100, 35 पैसे 35 500 तो आपको जतना की दिया होगा एक रुपए में आपको उसे ऐसे ही solve पर के find out करना है तो अभी यहां पर 50 पैसे रुपी मिले हैं तो उसे कितने मिल गए 5000 की नेप में 500,000 रुपे मिल गए अब हम इसकी entry देख से हैं क्या क्या entry होगी पीको कुछ पैसे तूं मिल गए है शोगया कुछ पैसे भी यानि क्या हो गया था आध्या अधा भी बचा हुआ है तो 5000 में से आधा मिल गया और आधा डूब गया जो डूब गया वो क्या होगा वो खर्चा होगा खर्चा मान के उसके राइट अफ करने का मतलब खर्चा क्या होता है expenses, expenses आगे business में तो क्या होगा debit होगा और उस खर्चे को हम बोलेंगे क्या उस खर्चे को बोलेंगे bad debts fine तो bad debts account भी debit हो जाएगा समझाई बाद cash to business में आया asset आया, asset बढ़ गया, इसलिए debit हो गया bad debts तो है, खर्चा बढ़ा तो वो भी debit हो गया okay, two two में कौन जाएगा भाई, two में मुहन जाएगे, है न कौन जाएगे, मुहन ठीक है, हमें मुहन से ही तो मिला है न, ये सब कुछ two two मुहन सा काउंट आई ये बाद समझ में तो cash अकाउंट को डेबिट किया bad debt सा काउंट को डेबिट किया और two मुहन सा काउंट, okay अब इसका amount देख लीजा, बहुत simple है कि five thousand पूरा मुहन को देना था कि क्या है, मुहन दे कितना पाई, two thousand five hundred और do कितना गया, two thousand five hundred समझा गई पाद, तो ये होगी आपकी entry और ये ऐसे हम लिखेंगे इसका amount और इसमें आप narration कैसे लिखेंगे fifty पैसे in a rupee received from Mohan fifty पैसे in a rupee received from Mohan. This was the very first entry. Now coming to the second one, April 2nd April 2nd क्या है transaction 8000 due from Ramesh is not recoverable 8000 8000 due from Ramesh is irrecoverable या not recoverable बात एकिए ना irrecoverable या not recoverable तो 8000 पर Ramesh को दिये थे देने थे उधार उसने ले रखे दे हमसे वो उने में चुकाना था लेकिन अब वो not recoverable है अब वो नहीं दे पाएंगे ठीक है आप वो नहीं दे पाएंगे simple तो क्या होगा इसमें भाई आप वो पैसे उनने हमसे लिये थे लेकिन आप वो नहीं दे पाएंगे अब बाद clear हो गए है कि हम नहीं दे पाएंगे तो क्या करेंगे हम bad debt करेंगे मैंने पहले ही बताए जो पैसे डूप है यह जो पैसे डूप जाएंगे वो कहां चले जाएंगे bad debt में तो यह हो गया bad debt करेंगे क्योंकि expenses मान रेते हैं इसे और कौन है यहाँ पर कौन है किसको दिये थे हमने हमने रमेश जी को दिये थे तो रमेश जी जो है वो क्रेडिट हो जाएंगे तो रमेश अकाउंट आई पर समझ में किता रुपे आठ हजार था सीदे सीदे आठ हजार लिकिंगे इसमें कोई अमाउंटा calculation नहीं करना है नहीं करना है ओके I hope यहाँ तर कोई confusion कोई भी तरह का confusion है क्या और यह हो जाएगा आपका bad debt written off इस ही को बोलते हम कि हमने bad debt को खर्चा माना और उसे write-off कर दिया तो bad debt written off चीचेट, now moving to next transaction श्याम ओर 15,000 became insolvent and 50% is received from his state श्याम ओर 15,000 कोई जली थे, कोई थे श्याम जिन्दों ने हम से ले रखे थे 15,000 उपे कितने? 15,000 उपे और वो क्या हो जाया? insolvent हो गए ठीक है? वो insolvent हो गए और अब वो इस स्थिदी में नहीं कि वो ये पैसे 15,000 में चुका पाएं लेकिन जैसे तैसे करके ठीक है? उनसे कित्ती रुपे मिले? उनसे मिले 50% 50% जो है जैसे तैसे करके उनसे receive किया गया ठीक है? जितना उधार था उसका 50% अगें वही बात है ना 15,000 उधार था उसका 50% उनसे receive कर लिया गया है तो जितना receive किया गया है वो तो cash आ गया और जितना नहीं मिला डोस गया वो पैसा वो खर्चा मालेंगे, bad dips मालेंगे तो क्या इंसी हो जाएगी? डीट क्या है भई? एप्रिल 3rd है एप्रिल 3rd जो पैसा मिल गया, 50% मिल गया है ना तो cash में आ जाएगा, वो cash account debit जो नहीं मिला, जो डूब गया, वो कहां जाएगा? bad debt, account debit to, कौन है इंसाहर? श्याम जी है तो, श्याम सरकामिट इन्होंने हमसे 15,000 लिये से और अब हमें कितना दे पाएंगी ये? 15,000 का 50%, 15,000 का 50% इतना आपको, मैं में क्यालकुलेशन आना चीए 15,000 का 50% 7,500 होगा, ठीक है? करके देखने के जरुबर ना पढ़ें, इतनी प्राक्टस कर लीजे, ठीक है? so, it is 7,500 7,500 cash मिल गया, बाकी आधार डूब गया, bad debt में चला गया टोटल लेने के तेखे? 15,000 ओके? नरेशन क्या हो जाएगा? यही हो जाएगा, 50% received from श्याम नरेशन के लिए आप question की help ले सकते हो? question से आप easy way में नरेशन को find out करके लिख सकते हो, ठीक है? 50% of, जो question में लिखा मैं उसी को लिख रही हूँ, of श्याम्स estate received from, from श्याम्स estate ठीक है? ठीक, बात समच में आ गई? एक last transaction इस question में April 4 में April 4 क्या है? श्याम्वो ओर 15,000 became insolvent sorry, sorry received 10,000 in cash from Sohan for bad debts written off last year received 10,000 from Sohan Sohan से 10,000 रपे लिए received 10,000 from Sohan प्यक है? जो पैसे हमने for bad debts written off last year for bad debts written off written off last year मतलब पिछले साल हमने इस पैसे को इस पैसे को ये जो 10,000 है हमने bad debts मानके write off कर दिया था जैसे इस साल हमने इस पैसे को write off किया ना वैसे पिछले साल हमने इस पैसे को bad debts मानके write off कर दिया था लेकिन अचानक से कुछ हुआ तोहन जी बोले कि भाई आपके पैसे अपने ले लो ठीक है तो वो पैसे हमारे पास आ गए तो जो पैसे हमने खर्चा मान के राइट ओफ कर दिया था अब वो पैसे हमारे पास इस साल आ गए ठीक है तो अब इसमें क्या इंड्री होगी भाई पैसे आए है तो क्या शायर है स पर अब मिले हैं इसके लिए में आ कांट होते हैं वो कौन सा कांट होग यह best debt recovered, क्या होता है, bad debt recovered, आई बात समझ में, तो ये पैसा हम इस account पे डाव देते हैं, bad debt recovered के नाव पर, ठीक है, कितना रुपे जाएगा, 10,000, ते 10,000 उन्हों ने हमें दिया है, तो narration में भी हो जाएगा, भी, bad debt recovered, ठीक है, this question is done, question number 5, छोटा सा question था, लेकिन ये bad debt के concept का question था, इसलिए मैंने करवाया है, ठीक है,